हेलो दोस्तों, तो आपका स्वागत है ad Jharkhand classes में। और आज जो है जेपीएससी का लेटेस्ट अपडेट है। जेपीएससी 2024 का कट ऑफ कितना जाने वाला है, और मैं ये भी बता देता हूँ कि इस बार ज़्यादा नहीं जाएगा, ठीक है। और जितने भी स्टूडेंट एग्जाम दिए हैं वो बेफिक्र रहें, ठीक है, क्योंकि <clears throat> एक अफवाह वीडियो आए हैं, जैसे वायरल वीडियो हुआ है कि पेपर लीक हो चुका है, देन उस पर भी जांच हो रहा है ना कि वो वहाँ का वीडियो है या नहीं है, या फिर किसी के द्वारा ये कराया जा रहा है, सारी चीज़ पता चल जाएगी। और ज़्यादा चांसेस है कि पेपर लीक नहीं हुआ है और आपका एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होगा। तो जितने भी विद्यार्थी अभ्यर्थी जो एग्ज़ाम देकर बहुत कठिनाइयों को झेल कर, ठीक है, स्टेशन पे रात बिताकर एग्ज़ाम दिए हैं, वो एकदम टेंशन फ्री रहें, रिजल्ट आने वाले हैं। आंसर की 4 से 5 दिनों के अंदर आएगा ही आएगा, ठीक है। तो देखते हैं कट ऑफ इस बार कितना जाने वाला है। तो मैं बात बता दूं कि <clears throat> एसटी यानी कि अनुसूचित जनजाति अगर अभ्यर्थी हैं और वो 105 क्वेश्चंस सॉल्व कर चुके हैं, तो मैं अभी से बता देता हूं कि वो लग जाएं मेंस की तैयारी में, वो एकदम निधड़क होकर वो लग सकते हैं। अब एससी का बात करें, शेड्यूल्ड कास्ट यानी अनुसूचित जाति का, तो 108 से 10 क्वेश्चंस अगर दोनों मिलाकर सही हो रहा है उनका, तो वो भी लग जाए मेंस की तैयारी में, ठीक है, क्योंकि इस बार ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाने वाला है, ठीक है। ईडब्ल्यूएस यानी कि बीसी वन के लिए 120 से 123 क्वेश्चंस अगर ये लोग सॉल्व किए हैं तो ये है मेंस का तैयारी कर सकते हैं। बीसी टू के लिए 125 क्वेश्चंस सही करने होंगे, यानी कि यहाँ 123, 123 से 125 के बीच अगर आप क्वेश्चन सही किए हैं, आपका एक क्वेश्चन सही हुआ है, तो आप आराम से कर सकते हैं। नेक्स्ट ईडब्ल्यूएस के लिए जो है कितना है, इसका कट ऑफ जा सकता है कितना क्वेश्चंस, यानी 116 से 118 क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, देन आप सेफ जोन में हैं, ठीक है, आप तैयारी आगे की तैयारी कर सकते हैं। और जनरल के लिए 130 से 132 क्वेश्चंस अगर आप कर चुके हैं, देन आप एकदम प्योर सेफ है, क्योंकि इस बार कट ऑफ ज्यादा नहीं जाने वाला है, ठीक है। तो ये हुआ आपका कट ऑफ, ठीक है। <clears throat> और इस बार बहुत सारे अफवाहें, क्योंकि देखिए जो एग्जाम नहीं दे चुके होते हैं या फिर बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो वीडियो को वायरल कर रहे हैं, वो तो जांचने नहीं गए हैं कि वो वीडियो में सत्यता है या नहीं है, पहले ही सारे वायरल हो जाते हैं। देन ये बहुत गलत होता है और ये अभ्यर्थियों के साथ एक हतोत्साहित जो प्रकट होती है ना, हतोत्साहित मैसेज ये नहीं होने चाहिए। आप उस पर सत्यता का जांच करें, उसके बाद आप कंफर्म करके सोशल मीडिया पर लगाएं, क्योंकि पहले ही सोशल मीडिया पर ऐसे लगा देंगे देन दैट्स नॉट राइट, ठीक है। अब कहीं का भी वीडियो हो, कहीं हो जाएगा। अगर एक वीडियो वायरल हुआ था जो जामताड़ा का कहा जा रहा है, अगर वो वीडियो वायरल था, जो वीडियो बना रहे हैं वो क्वेश्चन के नजदीक क्यों नहीं ले गए, क्यों नहीं ले गए? क्वेश्चन को दिखाते ना नजदीक से, केवल वहां साउंड है। ऐसा भी तो हो सकता है कि वीडियो दूसरा जगह का हो, एडिटिंग हो गया हो, ठीक है। तो इस प्रकार से वो सत्यता का जांच होना चाहिए, ये मैं मानता हूं। लेकिन यहां अफवाह में न जिए और अभ्यर्थियों को हतोत्साहित न करें। मैं उनसे भी बोलता हूं जो वीडियो को इधर उधर हतोत्साहित करने वाले वीडियो वो डालते हैं, क्योंकि एक अभ्यर्थी बहुत दिनों का मेहनत, कितना मतलब 4 साल, 5 साल, 10 साल मेहनत करते हैं तब ये मौका प्राप्त होता है एग्जाम देने का, और वो ये इस प्रकार के मौके को छीनना चाहते हैं, हतोत्साहित करते हैं, ठीक है। तो आप न ध्यान दें, अगर आपका एग्जाम दिए हैं, अच्छा गया हो, देन आप टेंशन मन न लें, ठीक है। आपका रिजल्ट आने वाला है, जरूर आएगा और इतना ही कट ऑफ के बीच आएगा, क्योंकि इस बार 50% जो है स्टूडेंट वहां प्रेजेंट थे, 50% ही एग्जाम दिए हैं, ठीक है। तो इस बार कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाने वाला है। रीजन ये कि आपका ओनली फोर्टीन, 14 डेज के अंदर ये एग्जाम लिया गया है, ठीक है। तो बहुत सारे रीजन है कि कट ऑफ कम जाएगा, तो इस बार का कट ऑफ यही होने वाला है, ठीक है। धन्यवाद।